नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ayurved gyan में। दोस्तों, आज जिस वनौषधि के संबंध में हम आपसे बात करने जा रहे हैं, उस वनौषधि का संबंध अति महत्वपूर्ण है पागल कुत्ते के काटे हुए रोगी के लिए। जिस किसी व्यक्ति को पागल कुत्ता काट लेता है, उसके लिए यह साधारण सी दिखने वाली वनस्पति बहुत ही ज़्यादा कारगर है। इसे दोस्तों आप देख सकते हैं। तो दोस्तों चर्चा करते हैं इसके नाम और गुण के बारे में। दोस्तों आयुर्वेद में इसे कहते हैं काकजंघा, क्योंकि इसकी जो ये गठान होती है, ये जो मैं आपको ये अंगूठा रखकर ये गांठ जो दिखा रहा हूँ, इसकी जो ये गठान होती है ये कौए की जांघ की तरह होती है, जांघ की हड्डी की तरह, तो इसलिए इसे काकजंघा नाम दिया गया है। दोस्तों इसे काकमाची, सुलोमसा, नदीकांता आदि नामों से भी जाना जाता है। यह राजस्थान, हरियाणा, यूपी, एमपी इन राज्यों में सर्वाधिक उत्पन्न होता है। दोस्तों कुत्ते के काटने पर इसका प्रयोग करते हैं। यह विषनाशक होता है, यह सर्प के विष को भी ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों कुत्ते के विष के लिए इसका प्रयोग हम किस तरह करेंगे वह मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों कुत्ते के विष के लिए इस काकजंघा के ताज़े पत्ते लेकर आप लगभग 10 ग्राम पत्ते ले लीजिए और 10 ग्राम पत्तों को गुड़ में लपेटकर कूटकर उसके लड्डू की तरह बटक बनाकर एक दो बटक सुबह शाम रोज़ सात दिन आप खिला दीजिए कुछ पागल कुत्ते के काटे हुए मरीज को। उससे सात दिन में ही कुत्ते के काटे का हुआ विष जलकर ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह अगर पागल कुत्ते ने काट लिया है और ज़्यादा दिन हो गए हैं काटे हुए, तो आप अगर यह ताज़ा नहीं मिले, सूखा मिले, तो इसका सूखा पत्र ले लीजिए और इसके सूखे पत्रों को लेकर उसका चूर्ण सा कर गुड़ में लपेट कर आप लगभग तीन महीना प्रातः सायं खिलाइए कुत्ते के कांटे के रोगी को तो उससे कुत्ते का काटा हुआ पागल नहीं होगा, उसे हाइड्रोफोबिया जल संत्रास जो होता है वह नहीं होगा, जिसमें पानी से डर लगता है। और कुत्ते का काटा हुआ आसानी से सही हो जाएगा। हालाँकि दोस्तों, आजकल रेबीज के इंजेक्शन चल रहे हैं, वह टीका ज़रूर कुत्ते के कांटे का लगवा लेना चाहिए। आप देख सकते हैं इसमें नीले कलर के यह अति सूक्ष्म छोटे छोटे पुष्प लगे हुए हैं। दोस्तों, वर्षा ऋतु में यह अधिक फलता फूलता है। अभी ये कार्तिक मास है और यहाँ पानी की कमी है तो इसके पुष्प बहुत छोटे हैं। यह अपामार्ग, जिसे ओंगा चिरचिटा के नाम से जानते हैं, उससे मिलती जुलती वनस्पति काकजंघा है, लेकिन यह काकजंघा उससे भिन्न है। उसके पत्र बहुत बड़े होते हैं और इसके पत्र इस तरह से कुछ छोटे छोटे भालाकार होते हैं। दोस्तों, अपामार्ग में एक लंबी बाली लगती है, उसमें उल्टे कांटे की तरह चावल लगे हुए होते हैं उसके, और इसमें इस तरह का कुछ नहीं होता। तो दोस्तों, यह महिला रोगों के, महिला रोगों में व्याप्त रक्त प्रदर नाम की जो भयानक बीमारी है, उसके लिए भी यह अति उत्तम लाभदायक है। तो जो माता बहनें भयानक रक्त प्रदर से पीड़ित हैं, उसके लिए दोस्तों वह इस काकजंघा के बीज ले लें, काले पककर काले हो जाते हैं, ऐसे 10 ग्राम इस काकजंघा के काले बीज, 10 ग्राम प्रवाल पिष्टी और दोस्तों 5 ग्राम ले लें कहरवा पिष्टी, 30 ग्राम ले लें मिश्री। दोस्तों मैं फिर से दोहरा देता हूँ, 10 ग्राम काकजंघा के बीज, 10 ग्राम प्रवाल पिष्टी, 5 ग्राम कहरवा पिष्टी और 30 ग्राम मिश्री। उसे कूट कपड़छन स्टील के बर्तन अथवा कांच के पात्र में रखें। उसमें से 2 से 3 ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन अगर गुलकंद के साथ माता बहनें सेवन करती हैं तो यह भयानक से भयानक रक्त प्रदर में भी लाभ करता है। और जो भाई बहन पीड़ित हैं दांत के कीड़े से, जिन्हें दा-, डाढ़ दांत में कीड़ा लग जाता है, वो इसका काढ़ा बनाकर गाढ़ा गाढ़ा और उसमें शहद मिलाकर उसको पीते हैं और इसका स्वरस मसूड़ों पर अगर मलते हैं तो उससे दांत का कीड़ा भी नष्ट हो जाता है।
तो यह देखने में बहुत ही साधारण है, लेकिन बहुत ही उत्तम है। दोस्तों, इसे घोड़ों को खिलाया जाता है। घोड़े बड़े चाव से इस औषधि को खाते हैं और पशुओं के यह उदर संबंधी रोगों में काम करता है। पशुओं को इसे चारे के रूप में खिलाएँ, उससे आपके पशु बीमार नहीं पड़ेंगे। इससे पशुओं का उदर रोग बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों, आपने पहली बार नाम सुना होगा काकजंघा नाम की औषधि का। दोस्तों, यह औषधियाँ आयुर्वेद की अमूल्य then हैं। यह प्रकृति का उपहार है। हमें इनका संरक्षण करना चाहिए और इनके बारे में अधिक से अधिक जानकारी शेयर करें दोस्तों, जिससे किसी भाई का भला हो। इन्हें अपने घर के गमले में स्थान दीजिए। आप इसे सीख कर छुपाए नहीं, शेयर अवश्य कर दें। तो दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपको काकजंघा के बारे में थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये है काकजंघा का सुंदर पौधा। आप YouTube अथवा गूगल से भी काकजंघा को देख सकते हैं दोस्तों। ये है दोस्तों काकजंघा के फूल, हल्के लाल और नीले कलर के सूक्ष्म छोटे छोटे बड़े ही अच्छे इसमें फूल आते हैं दोस्तों। यह है काकजंघा, फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको मेरी जानकारी कैसी लगी? अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।